हाँ भाई, detetminant का VVI क्वेश्चन है। करा फैक्टराइज करो, गुणनखंड करो इसका, बी प्लस सी का square A square A square, फिर B square C plus A का होल स्क्वायर बी स्क्वायर, फिर C square C square A plus B का होल स्क्वायर। अब आप बोलोगे गुणनखंड कैसे करेंगे? अरे यार बोलने की भाषा अलग है, detetminant बनाओ ना। लिखेंगे जो दिया गया उसको लिखेंगे, दिया गया है, इंग्लिश में लिखने की मर्जी होगी तो लिखना गिवन, जो detetminant है उसको लिखो, डेल्टा बराबर, detetminant को डेल्टा बोलते हैं, शॉर्ट में डेल्टा है, बी प्लस सी का होल स्क्वायर ए स्क्वायर और ए स्क्वायर, हम्म, और B square C plus A का होल स्क्वायर बी स्क्वायर और C square C square A plus B का होल स्क्वायर। अब सुनो अगली कहानी। detetminant को बनाने के लिए क्या बताया गया है कि दो जीरो हमें चाहिए। दो जीरो मैं ले आऊँगा, ले आता हूँ दो जीरो। एक तो ऐसा करना, ये हमारा कॉलम नंबर फर्स्ट हो गया, ये हमारा कॉलम नंबर सेकंड हो गया, ये हमारा कॉलम नंबर थर्ड हो गया। अगर मैं पहले में से तीसरे को घटा देता हूँ, पहले में से तीसरे को, तो देखो एक जीरो तो यहाँ से मिलेगा, फिर दूसरे में तीसरे को घटाऊंगा तो एक जीरो यहाँ से मिलेगा। चल आगे चल, कांड को लिखो, क्या कर रहे हो यार, कांड को लिखो। पहले में से मैं तीसरे को घटा रहा हूँ तो एक जीरो, सी वन में C one minus C three, और फिर दूसरे में से तीसरे को घटा रहा हूँ, सी टू में C two minus C three. मच्छर अंकल चलिए बढ़िया गया, काट रहा था यार, कैसे बनेगा ये। सी वन में सी थ्री घटाओ तो ये सी वन है, सी थ्री घटाओ तो बनेगा ये बी प्लस सी का होल स्क्वायर, घटाएंगे माइनस ए स्क्वायर, घटाएंगे इसको तो जीरो आएगा, इसको घटाएंगे तो C square minus A plus B का होल स्क्वायर। क्लियर है। उसके बाद जो अगला कार्यक्रम है, सी टू में से सी थ्री घटाएंगे हम, दूसरे में से तीसरा को घटाएंगे, दूसरा में से तीसरा घटाओगे तो जीरो आएगा, और जब यहाँ घटाओगे तो आएगा सी प्लस ए का होल स्क्वायर, इसमें घटाएंगे माइनस बी स्क्वायर, फिर दूसरे में से तीसरा घटाएंगे, इसमें से इसको घटाना है तो C square minus A plus B का होल स्क्वायर, और ये A square B square A plus B का होल स्क्वायर। अब तुम खुश हो रहा होगा सर दो जीरो आ गया, लेकिन गड़बड़ हो गई यार, दो जीरो हमको किसी एक ही रो या किसी एक ही कॉलम में चाहिए था, वैसा तो ये आया नहीं। खैर चलो आगे बढ़ते हैं, क्या कर सकते हैं, देखो क्या कर सकते हैं। यहाँ पे A square minus B square का फॉर्मूला तो मैं लगा सकता हूँ, A square minus B square A plus B A minus B, एक बार जोड़ो एक बार घटाओ, जोड़ो B plus C plus A, एक बार घटाओ B plus C minus A. चलो इसका कुछ नहीं करना यार, A square minus B square, एक बार जोड़ो C plus A plus B और एक बार घटा दो A square minus B square से A plus B A minus B. तो घटाओगे तो सी माइनस, घटाओ में चिन्ह बदलेगा, माइनस ए माइनस बी, ये हमारा जीरो है। एक बार इसको A square minus B square लगाओ, एक बार जोड़ो C plus A plus B, एक बार घटाओ C plus A minus B. चलो A square minus B square एक बार जोड़ो C plus A plus B, एक बार घटाओ C minus A minus B. C घटाओ जोड़ोगे तो देखो, जोड़ोगे तो सेम टू सेम, लेकिन घटाओगे तो इसका चिन्ह बदलेगा तो माइनस ए माइनस बी। और यहाँ A square B square A plus B का होल स्क्वायर। भाई साहब अब मैं देख रहा हूँ कि B plus C plus A, B plus C plus A दोनों में है, कॉमन हो जाएगा, कॉमन ले लीजिए। यहाँ पे क्या लिखोगे, A plus B plus C common ले लिया यहाँ से। यहाँ भी देख रहे हो दोनों में है A plus B plus C, A plus B plus C, दो बार कॉमन हो जाएगा। बच गया क्या, बच गया B plus C minus A zero, ये कॉमन हो गया, C minus A minus B ये कॉमन हो गया zero, C plus A minus B ये कॉमन हो गया, C minus A minus B, और ये A square B square A plus B का होल स्क्वायर, ऐसा आ गया है कॉमन लेने के बाद। जो कांड किए उसका डिटेल दे दो, क्या किया भाई, सी वन से A plus B plus C और सी टू से भी A plus B plus C दोनों से कॉमन लिया है, यहाँ से भी और यहाँ से भी। तो लिखेंगे सी वन तथा सी टू से A plus B plus C common लिया। इंग्लिश में लिख सकते हो taking common A plus B plus C from C one and C two, ऐसे परीक्षा में लिख देना, ठीक। अब देखो ये क्या हो गया यार, दो जीरो तो आ गया लेकिन detetminant शॉर्ट नहीं हुआ, हमें थोड़ा और शॉर्ट चाहिए, तो इसको आसानी से बना सकते हैं। अभी बहुत टेढ़ा मेरा लग रहा है, तो मैं क्या करूँ यार, अगर मैं इसमें से इसको घटा देता हूँ तो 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 ए से ए कटेगा, सी से सी कटेगा, घटाने के बाद देख लेना, और माइनस बी से ये घटेगा नहीं, माइनस टू बी थोड़ा शॉर्ट हो जाएगा। इसमें से इसको इसको घटा इसको घटाऊंगा तो कोई अंतर नहीं पड़ेगा, बट इसको घटाऊंगा तो अंतर पड़ेगा, तो सी में से सी जीरो, ये भी जीरो हो जाएगा, माइनस टू ए। हम्म लेकिन ऐसा तो कर नहीं सकता कि एक बार इसमें ये घटाएं, एक बार इसमें ये घटाएं। तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, हम इन दोनों को जोड़ लेते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, उसके बाद घटाएंगे। पहले दोनों को जोड़ लेते हैं, उसके बाद घटाएंगे। तो क्या होगा, A plus B plus C का होल स्क्वायर। मैं बता देता हूँ कार्यक्रम क्या है। कार्यक्रम ये है कि दोनों को जोड़ लिया जाए, उसके बाद घटाओ, छोटा हो जाएगा थोड़ा सा और कोई फ़ायदा नहीं होगा। तो आर थ्री में आर थ्री में घटा रहे हैं, R three minus R one plus R two, आर थ्री में जो है, आर थ्री में घटाएंगे, इसमें से घटाएंगे, किसको घटाएंगे, दोनों को जोड़ लेंगे उसके बाद घटाएंगे। तो चलो पहले इन दोनों को लिख लो, आर थ्री में काम करेंगे लास्ट में लिखाएगा आर थ्री, पहले दोनों को लिख लो, B plus C minus A और जीरो ए स्क्वायर, चलो लिखो तो zero C plus A minus B ये वाला और बी स्क्वायर, और आर थ्री में घटाएंगे किसको, दोनों को जोड़ कर, पहले मन ही मन दोनों को जोड़ लो, उसके बाद आर थ्री में घटाओ। तो आर थ्री में जब घटाओगे दोनों को जोड़ोगे ना इन दोनों को, तो यही रह जाएगा, जीरो से तो कोई दिक्कत है नहीं, तो घटा दो मन से, यहीं से सी से सी कट जाएगा और ए से ए कट जाएगा, क्यों, क्योंकि घटाओगे चिन्ह बदलेगा, तो ये होगा माइनस तो काट दिया, ये होगा प्लस तो ये भी काट दिया, तो माइनस बी घटाओगे तो इसका चिन्ह बदलेगा, तो minus B minus B minus two B आ गया। बोलोगे अब क्या करोगे बॉस, हाँ अब यहाँ भी वही काम, आर थ्री में घटा रहे हैं दोनों को जोड़कर, आर थ्री में घटाना है दोनों को जोड़कर, दोनों को जोड़ोगे तो वही रह जाएगा, घटाओगे सी से सी चला जाएगा, बी से बी चला जाएगा, क्योंकि एक साइन चेंज होगा, प्लस यहाँ पे माइनस हो जाएगा, घटाओगे तो आर थ्री में घटा रहे हो ना इसको, तो minus A minus A minus two A. और आर थ्री में जब इसको आप घटाओगे ना तो देखो ए प्लस बी का होल स्क्वायर तो पहले से है, तो ये होता है A square plus B square plus two A B, और जब घटाओगे ना इसको तो ये भी माइनस होगा, ये भी माइनस होगा, तो ए स्क्वायर बी स्क्वायर दोनों कट जाएंगे, चेक कर लेना कहीं, बच जाएगा टू ए बी। अब मेरा दिमाग काम किया यार कि अब तो मैं दो जीरो बहुत आसानी से ले आऊँगा। तुम बोलोगे कैसे दो जीरो ले आओगे सर, प्लान है, अगर यहाँ ए आ जाता और यहाँ तो देखो two A B two A B cut जाएगा, दोनों को जोड़ लेंगे। अगर यहाँ बी आ जाता, बी आ जाता तो two A B two A B cut जाएगा। तो अब कोशिश करेंगे कि हम यहाँ पे ले आवें ए और यहाँ पे ले आवें बी। यहाँ पे ए लाने का एक तरीका मेरे पास है, आप वन बटा ए कॉमन ले लो, तो कॉमन लोगे तो भाग देना पड़ेगा वन बटा ए से। तो अगर मैं लिख नहीं रहा हूँ, मतलब लिख रहा हूँ लेकिन लिख नहीं रहा हूँ, मन ही मन ये काम कर रहा हूँ, तो अगर मैं कॉमन लेता हूँ वन बटा ए से भाग देता हूँ तो ए चला जाएगा ऊपर, तो टू ए बी तो बन जाएगा। उसी प्रकार यहाँ पे मैं वन बटा बी कॉमन ले लेता हूँ, वन बटा बी कॉमन ले लूँगा तो बी ऊपर चला जाएगा, टू ए बी से टू ए बी कैंसिल। तो चलो कहानी स्टार्ट करो, A plus B plus C का होल स्क्वायर, पहले से ले लो वन बटा ए कॉमन, दूसरे से ले लो वन बटा बी कॉमन, कांड लिख देना यहाँ पे, क्या किए हो उस चीज़ को लिख देना है, कॉमन ले लेना है। बोलोगे अब हम यहाँ पे क्या करेंगे, तो चलो पहले से वन बटा ए कॉमन ले लिया है, वन बटा ए कॉमन ले लिया पहले से। तो जब वन बटा ए कॉमन लिया है, मतलब, मतलब वन बटा ए कॉमन लेना मतलब वन बटा ए से भाग देना, तो वन बटा ए से भाग दोगे तो ए चला जाएगा ऊपर, तो ये जब ऊपर जाएगा तो ए से गुना होगा, तो बनेगा जानते हो क्या है, ए बी ए से गुना होगा तो प्लस ए सी और ए से गुना होगा माइनस ए स्क्वायर। यहाँ भी वन बटा ए से भाग दोगे तो इस पर कोई फर्क नहीं पड़ता, जीरो ही रह जाएगा। यहाँ पे वन बटा ए कॉमन लोगे, वन बटा ए देखो कॉमन लिया हुआ है ना, वन बटा ए कॉमन लोगे, ए ऊपर जाएगा तो माइनस टू ए बी। यहाँ से वन बटा बी कॉमन लिया है तो वन बटा बी कॉमन का मतलब भाग, तो वन बटा बी से भाग दो तो जीरो।
यहाँ पे वन बटा बी से भाग दो, वन बटा बी से भाग दोगे बी ऊपर जाएगा तो आ जाएगा B C plus A B minus B square. यहाँ पे वन बटा बी से भाग दो, वन बटा बी से तो बी ऊपर जाएगा माइनस टू ए बी, और क्या बच गया बाबू, A square B square two A B. कांड का डिटेल दो, सी वन से वन बटा ए तथा सी टू से वन बटा बी कॉमन लिया। बहुत ही अच्छा सा मेथड है, बिल्कुल किताबी भाषा नहीं है, एकदम अच्छे से आप लिख सकते हो इसको। तुम बोलोगे अब अब एकदम स्पष्ट है कि अब मैं क्या करूँगा, लास्ट लाइन ही लगभग चल रहा है, A plus B plus C का होल स्क्वायर, ये हो गया वन बटा ए बी। देखो मेरा प्रोग्राम क्या था, प्रोग्राम ये था कि मैं यहाँ पे जीरो ले आऊँगा इन दोनों को जोड़ के, अर्थात फिर मैं वही करूँगा, ये हो गया सी वन, ये हो गया सी टू और ये हो गया सी थ्री, दोनों को जोड़ेंगे एक जीरो आ जाएगा। सी वन में से जोड़ेंगे हम C one plus C three और सी टू में भी जोड़ेंगे एक बार, तो सी टू में जोड़ेंगे C two plus C three. भाई अब क्या करोगे, दोनों को जोड़ो जरा, ए स्क्वायर ए स्क्वायर कटेगा, A B plus A C. बोलोगे अब बॉस हाँ, आगे चलते हैं, फिर दोनों को जोड़ो कितना जाएगा बी स्क्वायर, और इन दोनों को जोड़ोगे सी वन में सी थ्री, सी वन में सी थ्री तो जीरो आ जाएगा। अब सी टू में सी थ्री, सी टू में सी थ्री जोड़िए तो बी ए स्क्वायर, दोनों को जोड़िए तो बी स्क्वायर बी स्क्वायर कटेगा, B C plus A B, दोनों को जोड़िए तो दोनों को जोड़िएगा तो कितना आएगा zero, A square B square, बाकी आ गया टू बी। अब मेरे पास दो जीरो आ चुका है और अब मैं इस detetminant को बहुत ही आसानी से बना सकता हूं, लेकिन मुझे पेज बदलना पड़ेगा। आपको भी लगता है एग्जाम में इसे दो पेज में ले जाना पड़ेगा, तो चलो यहाँ से मैं पेज चेंज कर लेता हूँ थोड़ा सा, यार अंधेरा हो गया होगा तुम्हारी तरफ, लेकिन खैर कोई बात नहीं, काम तो करना ही पड़ेगा। क्या लिखा हुआ देखो तो, लिखा हुआ है A plus B plus C का होल स्क्वायर इंटू वन बटा ए बी। मैं इससे ए कॉमन ले लेता हूँ, पूरे से ए कॉमन ले लेता हूँ और इस पूरे समय बी कॉमन ले लेता हूँ, थोड़ा सा और छोटा हो जाएगा, थोड़ा सा और छोटा हो जाएगा कॉमन लेने के बाद कितना आ जाएगा पता है, ए कॉमन लोगे तो आ जाएगा A plus B, A plus B, यहाँ से ए कॉमन लोगे तो ए बचेगा, यहाँ से ए कॉमन लोगे तो ए बचेगा। थोड़ा सा राइटिंग खराब हो रहा होगा नीचे, लेकिन एक लाइन भर यार, उसके बाद मैं इसी पेज को लिख दूंगा ऊपर। यहाँ से बी कॉमन ले लेंगे तो बच जाएगा बी, यहाँ से बी कॉमन ले लेंगे बचेगा सी प्लस ए, और अरे यार यहाँ से ए कॉमन लिए थे तो बी प्लस सी बचेगा ना, बी प्लस सी बचेगा, यहाँ से ए कॉमन लिए थे हम लोग, ए कॉमन लिए थे तो बी प्लस सी बचेगा, यहाँ से बी कॉमन लिए हैं बी बचेगा, zero zero two A B. अब मैं detetminant को एक्सपेंड करने जा रहा हूँ, पहले मैं इसे काट देता हूँ। अब मैं detetminant को एक्सपेंड करने जा रहा हूँ, टेंशन खत्म करो।
लास्ट लाइन है, ये हो गया हमारा a plus B plus C का होल स्क्वायर। मैं एक्सपेंड करूंगा तीसरा रो से, विस्तार करूंगा, लिखोगे तीसरे रो के सापेक्ष विस्तार करने पर, तो ये दोनों तो लिखाएंगे नहीं, केवल लिखाएगा टू ए बी लिखाएगा, और टू ए बी का खड़ा और पड़ा ये दोनों लाइन डिलीट हो गई, क्या बच गया B plus C A B C plus A. भाई खुशी हो रही है, खत्म हो गया। A plus B plus C का whole square into two A B into, इसको करो गुना करेंगे तो क्या हो जाएगा बी सी और प्लस, अरे यार एक सेकेंड रुको तो, कुछ एक्स्ट्रा तो नहीं है ना, कुछ एक्स्ट्रा मैंने नहीं लिखा है ना, नहीं सही है। तो ये हो जाएगा हमारा बी सी, बी सी, अब बी से करेंगे ए को प्लस ए बी, बी से बी से किया सी को, बी से किया ए को, ए बी, फिर सी से किया सी को, प्लस सी स्क्वायर और प्लस ए सी, ऐसा बन गया, अब माइनस ए बी। देखो क्या हुआ, ये इससे गुना, ये इससे गुना किया है, ए बी से ए बी खत्म हो गया, आ गया A plus B plus C का whole square into two A B. यहाँ पे देखो सी सभी में है, सी भी कॉमन ले लो, सी भी कॉमन ले लो, सी कॉमन ले लिए तो बच गया यहाँ पे बी, यहाँ पे बच गया सी, सी कॉमन, यहाँ से सी कॉमन तो बच गया ए। तो कुल मिलाकर जो आया है बाबू, ये आया है two A B C into A plus B plus C, दो बार यहाँ और एक बार यहाँ, कुल मिलाकर होल क्यूब, यही आपका आंसर है। बच्चों 2021 में ये सवाल आया है। अगर कहीं पे आपको प्रॉब्लम हुई तो मैं रिक्वेस्ट करूंगा, टाइम काफ़ी लग चुका है, आप सेकेंड टाइम आप वीडियो को देख लो, समझ में बहुत अच्छे से आ जाएगा। तो एग्जाम में अगर आता है तो उम्मीद करते हैं कि आप बना दोगे और 5 नंबर से कम का आएगा तो नहीं। तो आपको आने वाले एग्जाम के लिए बहुत बहुत शुभकामनाएं। और अगर आप सोचते हो कि ऐसे और भी प्रश्न आपको मिले तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye, best of luck.